सत्र किसको कहते हैं कहां तक का हिस्सा जो एक इनसान की जिसम का होता है उसको सत्र कहते हैं मर्द का सत्र क्या है और अवरत का सत्र क्या है मर्द का सत्र नाफ से लेकर गुठने तक का है नाफ से लेकर गुठने तक का जो हिस्सा मर्द का है वो किसी के सामने खोल नहीं सकता है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उनको मालूम नहीं होता है वो किसी भी तरह से बैठे रहते हैं उनका पैर अगरा खुला रहता है तो मर्द का सतर जो होता है वो नाप से लेकर गुठने तक होता है और आवरत का सतर पूरा जिसम है यनि सर से लेकर पैर तक ढखा होना चाहिए इल्ला माजहरा मिनहा मगर ये कि जो बेतकलुफी में जाहिर हो जाए कोई चीज औरते पकड़ रही है उनका हाथ जाहिर हो गया चल रही है इतिफाक से उनका पैर नजर आ गया वरना एक औरत का पूरा जिसम जो है वो सतर है उसे ढखा होना चाहिए